हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त हमीम शेख और आप देख रहे हैं मेरा Shaikh Hamim यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। Welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको मेरे इस वीडियो के अंदर शाहिब भाई जो kerla के हज के लिए पैदल रवाना हुए हैं उनके बारे में कुछ जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, बहुत सारे सोशल मीडिया पे जैसा कि यूट्यूब है, फेसबुक है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, टिकटॉक है, सारे यूट्यूब सारे जो सोशल मीडिया के नेटवर्क है सभी पे बस आजकल वीडियो वायरल हो रहे हैं तो सिर्फ शाहिब भाई के। ये टिकटॉक वाले भी तो कमाल कर देते हैं कि बस जाओ वीडियो बनाओ और डाल दो टिकटॉक पे। दोस्तों, शाहिब भाई तो kerla से सऊदी अरब के लिए पैदल रवाना हुए हैं हज के लिए। वो 2023 का इंशाल्लाह वो हज करेंगे। अल्लाह उनके रास्ते रुकावटों को दूर करे, ये हम दुआ कर सकते हैं। और दोस्तों, आजकल तो यू सोशल मीडिया के ऊपर हंगामा मचा हुआ है कि शाहिब भाई हज के लिए पैदल रवाना हुए हैं, पैदल जा रहे हैं, वो गलत कर रहे हैं, वो नहीं जाना चाहिए, इतने सारे सुविधा होते हुए भी वो पैदल क्यों जा रहे हैं, आ, क्या उनको पब्लिसिटी के लिए वो पैदल जा रहे हैं या कोई गिनीज बुक में नोंद हो इसलिए पैदल जा रहे हैं। अलग अलग तरीके के तर्क वितर्क लोग अंदाज़ अपने अपने अंदाज़ के हिसाब से निकालते हैं। देखिए दोस्तों, इंसान जब आईने में देखता है तो आईना वही बताता है जो सामने खड़ा हुआ है, जिसकी उसकी सोच होती है, जो अपने अपने हिसाब से जैसे सोचता है वो अपन वैसे ही सोचकर वो बताएगा। मेरा जहाँ तक ख्याल है दोस्तों, शाहिब भाई हज के लिए जो निकले हैं, पैदल निकले हैं, वो kerla से निकलकर महाराष्ट्र के महाराष्ट्र से होके गुजरात, राजस्थान होकर पाकिस्तान जाएंगे, पाकिस्तान से ईरान जाएंगे और ईरान से इराक, इराक से होकर कुवैत जाकर फिर जाके सऊदी अरब के अंदर वो एंट्री करेंगे। इस तरह का उनका ये प्लान होगा। पैदल चलने का जो प्लान है वो उनका इस तरह से होगा। लेकिन दोस्तों, जगह जगह पे आप देखते होंगे, बहुत सारे वीडियो के अंदर आप देखते होंगे कि शाहिब भाई के इस्तकबाल के लिए फूल बिछाए जा रहे हैं, उनके ऊपर फूल बरसाए जा रहे हैं, जगह जगह पे उनका इस्तकबाल किया जा रहा है, लोग उनको देखने के लिए कतार लगा रहे हैं, लाइन लगा रहे हैं, लाइन लगाकर उनको देख रहे हैं। मुझे लगता है शाहिद भाई ने अपने जब ये हज को निकलने का इरादा किया, हज को जाने के लिए जब वो इरादा कर कर पैदल चलने का जब इरादा करे, तो उन्होंने उनके ख्वाब में भी सोचा नहीं होगा या उन्होंने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होगा कि उनका इस तरह से इस्तकबाल होगा, इस तरह से लोग उन्हें देखने के लिए भीड़ लगाएंगे। आ, ये कभी उन्होंने तसव्वुर भी नहीं किया होगा। बहरहाल वो बंदा हज के लिए रवाना हो रहा है, अल्लाह के घर के लिए रवाना हो रहा है, पैदल चलकर हज़ारों किलोमीटर का सफ़र शाहिब भाई पैदल कर रहे हैं। अल्लाह उनका सफ़र आसान करे। लेकिन दोस्तों, इस्लाम एक आसान मज़हब है। इस्लाम के अंदर आसानी की गई है, तब जाके इस्लाम को आसान मज़हब कहा जाता है। अगर कोई जानबूझ के अपने ऊपर परेशानी मोड़ लेता है तो उसको आ, कौन कोई भी कुछ बोल नहीं सकता। तो बहरहाल बहुत सारे मैंने वीडियो देखा हूँ कि इस वीडियो के अंदर ए, वीडियो में बताया जा रहा है कि शाहिब भाई आप चलते नहीं जाना चाहिए, आप इतने सारे सुविधा रहते हुए आप चलते जा रहे हैं, क्या आप पब्लिसिटी के लिए चलते जा रहे हैं या कोई आ, आपका नाम शोहरत हो जाए इसलिए चलते जा रहे हैं। ये ऐसे अलग-अलग तसव्वुर किया जा रहा है उनके ऊपर। अलग-अलग तरह के वीडियो बनाकर कोई आ, उनकी अच्छाई बयान कर रहा है, कोई उनको बुरा भला कह रहा है। बहरहाल दोस्तों, शाहिब भाई आ, चल के हज के लिए जा रहे हैं, वो किस नीयत से जा रहे हैं, किस वजह से जा रहे हैं, ये तो हम नहीं जान सकते। बस उनका भेद अल्लाह जानता है और अल्लाह को ही मालूम कि शाहिब भाई के दिल के अंदर क्या है। इतना सब होते हुए भी शाहिब भाई जो सफ़र के लिए निकले हुए हैं पैदल हज के लिए 2023 का इंशाअल्लाह वो हज करेंगे। बहुत अच्छी बात है। ऐसा हज़ारों किलोमीटर का फासला भी तय करना उसके लिए बहुत बड़ा एहसास लगता है, जिगर लगता है और कॉन्फिडेंस लगता है। तो दोस्तों, कुछ लोग पहाड़ियों पर चलकर चढ़कर अपना रिकॉर्ड बनाते हैं, कुछ खाने में रिकॉर्ड बनाते हैं, कुछ सोने में रिकॉर्ड बनाते हैं, कुछ पानी पीने में रिकॉर्ड बनाते हैं, आ, कोई आ, कोई कोई पहाड़ों के चोटियों पर चढ़कर चढ़कर अपना रिकॉर्ड बनाता है। तो इसी तरह का आ, ये एक रिकॉर्ड है शाहिब भाई के लिए। लेकिन बहरहाल वो मुझे तो नहीं लगता कि वो दिखलावे के लिए करते होंगे। तो शाहिब भाई जब चल के हज के लिए जा रहे हैं तो उनके बारे में अलग-अलग वीडियो बहुत सारे वायरल हो रहे हैं, बहुत सारे सोशल मीडिया पे उनके बारे में वीडियो आ रहे हैं। इस बात का भी दुख लगता है कि एक बंदा डेयरिंग कर कर, हिम्मत करके हज़ारों किलोमीटर का फासला तय करता है चल के हज करने के लिए, और उसके बारे में ऐसे अलग-अलग अफवाहें फैलाना, उसके बारे में भुला बुरा भला कहना, ये भी गलत बात है। लेकिन बहरहाल दोस्तों, इतने सुविधा रहते हुए भी आपने ये हज का पैदल चलने का जो फ़ैसला किया है, आपने ये हौसला किया है, आपके हौसले को हम सलाम करते हैं। शाहिद भाई kerla से हैं और kerla से होते हुए वे सऊदी अरब के लिए 2023 के हज के लिए वो पैदल आ रहे हैं। बहुत अच्छी बात है। लेकिन दोस्तों, हम बस इतना ही कहेंगे कि शाहिद भाई को रास्ता आसान हो, शाहिद भाई के लिए जो रोड़े रुकावटें हुई हैं उसको दूर करे और वे सही सलामत हज करके अपने घर को लौटे। हो सकता है शाहिद भाई पैदल चलने से, हज के लिए जाने से अल्लाह उनके हज को कबूल करेगा और उनके ज़रिए से कोई अगर से बला आफत आने वाली होगी तो वो भी अल्लाह टाल सकता है, कोई ज़रिया बन सकता है बहरहाल। लेकिन दोस्तों, इस्लाम तो एक आसान मज़हब है, आसानी का नाम इस्लाम है। मुश्किलें अपने ऊपर, ख़ुद के ऊपर मुश्किलें ढा लेना ये गलत बात है। बहरहाल मैं बस इतना कहूँगा कि जो वीडियो बना के टिकटॉक पे डाल रहे हैं भाई लोग, उनका कुछ तो थोड़ा बहुत आपके अंदर आदर्श ले लो। वो हज़ारों किलोमीटर का सफ़र तय कर कर पैदल चल के हज के लिए जा रहे हैं, तो जो टिकटॉक बनाने वाले लोग हैं उनसे मैं यही गुजारिश करूँगा कि आप भी थोड़ा ये टिकटॉक बना के नमाज के लिए भी मस्जिद में चलते जाए, ताकि आपकी दीन भी बनेगी और दुनिया भी बनेगी। दोस्तों, ये टिकटॉक विकटॉक तो बनाना ये बात अलग हो गई, ये जिसका उसका शौक़ होता है। लेकिन आप ऐसे टिकटॉक बनाते हैं, वो फलाना ये कर रहा है, वो जा रहा है, वो हज के लिए पैदल जा रहा है, तो आप भी नमाज के लिए थोड़ा जाए, अच्छी बात है। सारे मैं सारे टिकटॉक बनाने वाले, वीडियो बनाने वाले से गुजारिश करूँगा कि शाहिद भाई चल के हज़ारों किलोमीटर का फासला तय कर कर वो हज के लिए जा रहे हैं, तो आप भी जो टिकटॉक और वीडियो बनाते हैं उनके साथ थोड़ा नमाज के लिए आप भी मस्जिद तक चलते जाइए, नमाज़ पढ़िए। और दोस्तों, शाहिद भाई के इस्तकबाल तो बहुत बढ़िया हो रहा है, हर जगह हर गली गांव में वो शाहिद भाई जब जाते हैं तो वहाँ पे बहुत ही बढ़िया तरीके से उनका इस्तकबाल हो रहा है। और इतना ही नहीं कि हर कौम का शख्स शाहिद भाई को देखने के लिए लाइन में लगकर भीड़ के अंदर जाकर उनके लिए देख रहा है। यही तो हमारे भारत की संस्कृति है दोस्तों। सभी धर्म जाति भेद के लोग एक जगह रहते हैं, सभी जाति धर्म के लोग एक दूसरे को चाहते हैं, एक दूसरे के धर्म का सम्मान करते हैं। यही तो हमारे भारत की संस्कृति है। हमारे भारत देश के अंदर कई जाति के लोग रहते हैं, कई जाति धर्म के लोग हिल मिल कर रहते हैं और यही हमारे भारत की शान है। तो दोस्तों, बस मैं यही कहूँगा कि शाहिद भाई का सफ़र आसान हो जाए। इतना कहकर मैं मेरा ये वीडियो यहाँ पे ख़त्म करता हूँ। आप लोगों से मेरी गुजारिश है कि मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।